जब भी पेशाब में जलन होती है या बर्निंग मिक्चुरेशन होता है तो ये मान लेना चाहिए कि उस मरीज़ को UTI है या यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है। यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन को उसकी साइट के हिसाब से या उसकी लोकेशन के हिसाब से तीन कैटेगरीज में हम बांटते हैं। एक कैटेगरी होती है कि अगर यूरिन का इन्फेक्शन सिर्फ वो लिमिटेड है यूरेथ्रा तक, यानी कि जो आगे पेशाब का रास्ता है या जो पेशाब की नली है, अगर वहीं तक लिमिटेड है तो इसको हम Urethritis कहते हैं। और यहाँ तक इन्फेक्शन को ठीक करने में बहुत दिक्कत नहीं होती है अगर समय पे इलाज कर लिया जाए, और तीन से पाँच दिन में ये इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। लेकिन अगर ये इन्फेक्शन थोड़ा ऊपर की तरफ चला जाए या यूरिनरी ब्लेडर की तरफ या पेशाब की थैली की तरफ चला जाए और वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है तो इस बीमारी को फिर Cystitis के नाम से जाना जाता है। और फिर थोड़ा सा ये बीमारी को ठीक करने में समय लगता है। करीब अगर आपने बीमारी को सही से पकड़ लिया है, पहचान लिया है, तब एक से दो हफ्ते का समय लग जाता है इस बीमारी को ठीक होने में। ये बीमारी ज़्यादा कॉमन होती है थोड़े उम्र दराज लोगों में या उन लोगों में जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। लेकिन अगर ये इन्फेक्शन एक स्टेप और ऊपर चला जाए, अगर गुर्दों तक ये इन्फेक्शन पहुंच जाता है तो इसको फिर Pyelonephritis के नाम से जानते हैं और ये एक बड़ी ख़तरनाक कंडीशन होती है। इसमें जो हमारे गुर्दे के सेल्स हैं उनमें सूजन आ जाती है, वो ख़राब होने लगते हैं और अगर समय पे इलाज ना किया जाए तो ये किडनी के फेल होने का भी कारण बन सकता है। इसलिए ये वाली कंडीशन का जो Treatment है वो थोड़ा कठिन होता है और इसको समय लगता है, महीनों भी लग सकते हैं और साल भी लग सकते हैं। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि समय पे आप UTI के इन्फेक्शन को पहचान लें और इसको ठीक कर लें। तो जैसे हमने ऊपर बात की कि इसका जो सबसे पहला लक्षण होता है पेशाब में जलन होना, और ये जलन बहुत तेज़ होती है, मरीज़ को पेशाब करने में तकलीफ़ होती है, दर्द होती है, जिसको हम डिस्यूरिया के नाम से जानते हैं। और जब भी मरीज़ पेशाब के लिए जाता है तो उसको थोड़ा थोड़ा रुक रुक के पेशाब आता है, पेशाब में बदबू आने लगती है, पेशाब का जो कलर है वो चेंज हो जाता है, तो क्लाउडी भूरे रंग का हो जाता है या थोड़ा सा येलो पीले कलर का पेशाब होने लगता है। और मरीज़ में हल्के बुखार से लेके बहुत तेज़ बुखार तक भी हो सकता है। अक्सर UTI के मरीज़ों में बुखार ठंड लग के सर्दी के साथ कपकपी के साथ 102-103 डिग्री फ़ारेनहाइट तक भी बुखार जाता है। ये उसका दूसरा लक्षण है जिसके आधार पर आप पहचान सकते हैं कि मरीज़ को UTI की कितनी सीवियरिटी है। अब बात ये करते हैं कि इसका कारण क्या है। एक्चुअल में जो कारण है UTI का वो एक bacteria है। मैक्सिमम केसेस में बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण ही UTI का या यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन होता है, लेकिन कुछ दूसरे कारण भी हो सकते हैं, क्लेमाइडा हो सकता है, फंगस हो सकते हैं या वायरल इन्फेक्शन के कारण भी यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो सकता है। लेकिन जो मोस्ट कॉमन कारण है वो E. Coli होता है। E. Coli एक bacteria है जो हमारे मल में या लेट्रिन में पाया जाता है और इसीलिए ये बीमारी जो है औरतों में ज़्यादा होती है मर्दों के मुकाबले। अब हम बात करते हैं कि भाई ये औरतों में क्यों ज़्यादा होता है, मर्दों में ज़्यादा क्यों नहीं होते, तो उसका कारण क्या है? उसका कारण दोस्तों ये है कि जो हमारा मल द्वार होता है, एनस जो है वो, और जो औरतों में जो पेशाब का जो रास्ता है वो काफ़ी नज़दीक होता है। तो यहाँ पे जो इन्फेक्शन के चांसेस हैं या Urethritis के चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब क्योंकि मर्दों में रास्ता थोड़ा दूर होता है इसलिए इस तरह के इन्फेक्शन के चांसेस थोड़े कम होते हैं मर्दों में, मगर औरतों में ये चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये इन्फेक्शन औरतों में बार बार और अधिक होता है। इसके दूसरे कारण क्या है, फिर ये फैलता क्यों है, कैसे फैलता है? तो फैलने के इसके जो कारण है वो है कि या तो आप किसी मरीज़ को जिसको ऑलरेडी UTI है उसके साथ आपका कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स या फिजिकल संबंध बन जाता है, या हस्बैंड वाइफ में से अगर किसी एक को इन्फेक्शन है तो दूसरे को ये इस तरीके से इन्फेक्शन फैल जाता है। तो हम आसान भाषा में ये कह सकते हैं कि अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल रिलेशनशिप में ये इन्फेक्शन फैलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, या लोग अगर जिनके मल्टीपल पार्टनर्स होते हैं उनमें भी इन्फेक्शन ज़्यादा फैलने के चांसेस होते हैं। दूसरा जो है, ऐसे लोग जो पब्लिक टॉयलेट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनमें इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से फैलता है, क्योंकि वहाँ पे भी रिस्क रहता है आपको इन्फेक्शन लगने का। या अगर आप किसी मरीज़ का towel यूज़ कर लेते हैं, साबुन साबुन यूज़ कर लेते हैं तो भी आपको ये इन्फेक्शन फैलने का डर रहता है। और सबसे बड़ी बात, वो लोग ज़्यादा प्रोन होते हैं जो लोग पानी कम पीते हैं, क्योंकि आप जब पानी ज़्यादा पीते हैं और पेशाब बार बार आता है तो इन्फेक्शन अंदर ठहरता नहीं है, निकल जाता है। लेकिन अगर आप पानी कम पीते हैं तो इन्फेक्शन को वहाँ ठहरने का मौका मिल जाता है और बैक्टीरिया को ग्रो करने का मौका मिल जाता है। इसके अलावा जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनमें भी इन्फेक्शन का ज़्यादा खतरा होता है, या ऐसे मरीज़ जिनकी इम्यूनिटी कम है, जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, उन लोगों में भी ज़्यादा रिस्क रहता है, उनमें जल्दी जल्दी इन्फेक्शन होता है। और अगर हम ये सारी चीज़ें नहीं अपनाते हैं तो ये इन्फेक्शन बार बार होता है, जल्दी जल्दी होता है। तो इसलिए बचाव के लिए, UTI के इन्फेक्शन को रोकने के लिए आपको इन सारे नियमों को पालन करना चाहिए। आप पानी ज़्यादा पिएँ, दिन भर में कम से कम पाँच से छः लीटर पानी पी लें, या कम से कम अगर आप हर घंटे एक गिलास पानी भी पी लेते हैं सुबह से शाम तक, तो बहुत हद तक आप अपने आप को UTI के इन्फेक्शन होने से बचा सकते हैं। किसी दूसरे का towel यूज़ ना करें, या सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद आप यूरिन पास जल्दी कर लें। अगर आप यूरिन पास नहीं करेंगे तब भी अगर इन्फेक्शन को वहाँ ठहरने का मौका मिलेगा तो वो इन्फेक्शन हो जाएगा। उसके अलावा आप ऐसे फल खाएं जिनमें ज़्यादा रस होता है, जैसे कि ककड़ी हो गया, खीरा हो गया, खरबूजा हो गया, तरबूजा हो गया, इस तरह के फल खाएं। क्रैनबेरी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर इन्फेक्शन है और अगर आपको पेशाब में जलन है तो उन दिनों आप सिट्रस फ्रूट्स का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उनमें सिट्रिक एसिड होता है और ऑलरेडी जब पेशाब में इन्फेक्शन होता है तो पेशाब का जो मीडियम है वो एसिडिक हो जाता है, इसलिए पेशाब में ज़्यादा जलन होती है। तो इन फलों में ऑलरेडी एसिड होता है, तो इनके इस्तेमाल से बचें आप, लेमन के इस्तेमाल से, ऑरेंज के इस्तेमाल से बचें।
इसीलिए इसके ट्रीटमेंट के समय आपने देखा होगा कि डॉक्टर आपको एल्कलाइज़र भी देता है जो पेशाब की एसिडिटी को कम करता है, आपके पेशाब की जलन को कम करने के लिए। तो अब बात करते हैं कि इसका इलाज क्या है, क्या इसका कोई घरेलू इलाज भी है या हमें डॉक्टर के पास ही जाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, जैसे ही देखिए आपको पेशाब का पहला लक्षण आता है तो ये जानना ज़रूरी है कि ये UTI है या नहीं है। उसके लिए आपको कुछ जांच करने की ज़रूरत पड़ेगी। हालांकि इन आपके सिम्टम से भी डॉक्टर को पता लग जाता है कि आपको UTI है, बट कन्फर्मेटरी डायग्नोसिस के लिए आपको एक रूटीन यूरिन का इन्वेस्टिगेशन कराना पड़ता है। उसमें अगर पस सेल्स ज़्यादा आते हैं तो ये माना जाता है कि आपको UTI है या यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है। इसमें आपको पेशाब में खून भी आ सकता है जिसको आरबीसीज कहते हैं, और इसी के कारण जो है पेशाब का जो रंग है वो थोड़ा भूरे कलर, कलर का या येलो कलर का हो जाता है, बट माइक्रोस्कोपिकली इसमें आरबीसीज पाए जाते हैं। आरबीसीज किसी दूसरे कारण से भी हो सकते हैं, या तो कोई इंटरनल इंजरी होगी यूरिनरी ट्रैक्ट में, लेकिन अगर पस सेल्स भी हैं और आरबीसीज भी हैं तो ये माना जाता है कि UTI हुआ है। अब इसको फर्दर कंफर्म करने के लिए एक और जांच की जाती है जिसको हम यूरिन कल्चर सेंसिटिविटी के नाम से जानते हैं। इस जांच की रिपोर्ट को आने में 48 से 72 घंटे लग जाते हैं, लेकिन इससे कंफर्म हो जाता है कि आपकी यूरिन में कौन सा बैक्टीरिया है और उसके अगेंस्ट कौन सी दवाई काम करेगी। कल्चर सेंसिटिविटी में हमें ये पता लग जाता है कि कहीं ये बैक्टीरिया किसी एंटीबायोटिक के अगेंस्ट रेसिस्ट तो नहीं करता है, यानी कि अगर हम वो दवाई देंगे भी तो ठीक नहीं होगा, तो हमें ऐसी दवाई देनी पड़ती है जिससे कि मरीज़ ठीक हो जाए और इस बैक्टीरिया को किल कर दे। अब ये रेसिस्टेंस क्यों आती है? रेसिस्टेंस आने का कारण ये होता है कि कभी आपको डॉक्टर ने दवाई दी या आपने अपनी मर्जी से कोई एक एंटीबायोटिक खा लिया, तो आपने एक या दो डोज खाया और आपके सिम्टम सबसाइड हो गए और आपने वो दवाई बंद कर दी। लेकिन आप जब अगली बार अगर ये इन्फेक्शन होता है तो ये जो एंटीबायोटिक आपने खाया था अधूरा, फिर ये एंटीबायोटिक काम नहीं करता है। तो इसलिए आपको जब भी कोई डॉक्टर दवाई लिखे, कोशिश करें कि पूरा एंटीबायोटिक का कोर्स करें, चाहे वो तीन दिन के लिए लिखता है, पाँच दिन या सात दिन के लिए लिखता है, उसको बीच में ना छोड़ें। तो ये कारण होता है रेसिस्टेंस का। और ध्यान रखें, डॉक्टर की सलाह पे ही एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करें, अपनी मर्जी से ना लें। बुखार के लिए पैरासीटामोल का इस्तेमाल किया जाएगा, अगर दर्द है तो कोई दर्द की दवाई भी साथ में दी जा सकती है या पैरासीटामोल से ही काम चल सकता है। और उसके साथ साथ आपको कुछ अलग एल्कलाइजर्स की ज़रूरत पड़ती है, जैसे Alkasol सिरप आता है या रिनाल का एक सिरप आता है हिमालय का, उसका दो दो चम्मच दिन में तीन बार आप एक ही गिलास पानी में डाल के पी सकते हैं। या एक sharbat bazoori आता है यूनानी का, उसका भी आप सुबह और दोपहर में दस दस से पंद्रह एम एल पानी के साथ पी सकते हैं। तो इससे आपका यूरिनेशन ज़्यादा आएगा और ये आपकी यूरिन की एसिडिटी को भी कम करेंगे, जिससे आपकी पेशाब की जलन कम हो जाएगी। तो अगर हम जो हमारे हर्बल पैथीज़ हैं और जो एलोपैथी है दोनों को मिला लेते हैं तो UTI का जो है एक परफेक्ट ट्रीटमेंट का ऑप्शन बन जाता है, क्योंकि जो हर्बल पैथीज़ हैं वो आपके किडनीज़ को भी बचा के रखते हैं। वहाँ पे जो इंजरी होने वाली थी या जो इस इन्फेक्शन से नुकसान होने वाला था उसको भी रोक के रखते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा और आप अपने आप को UTI के इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। अगर आपको वाकई ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, कमेंट करें, शेयर ज़रूर करें। आपका अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में पूछें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें सो दैट आपको सारे नोटिफिकेशंस इस तरह के एजुकेशनल वीडियोस के मिलते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।